So hello and welcome back to the another video और आज हम बात करने जा रहे हैं Tony स्टार्क की लव लाइफ के बारे में। अब ये बात तो सभी को पता है कि Tony स्टार्क कितना बड़ा वाला प्लेबॉय है एमसीयू में भी और Comics में भी। तो चलिए आपको ज्यादा इंतजार ना कराते हुए वीडियो शुरू करते हैं फटाफट। तो पहला नाम आता है इम्मा फ्रोस्ट का, जिसे आपने x-men की मूवीज में तो देखा ही होगा, वही कांच वाली औरत जिसकी सेक्सुअलिटी को मूवी में कुछ ज्यादा ही एक्सप्लोर किया गया था। तो Comics में ये और Tony फ्रेंड्स होते हैं, ऐसे वैसे फ्रेंड नहीं, फ्रेंड विथ बेनिफिट वाले फ्रेंड्स, जिसमें सिर्फ Tony का ही नहीं दोनों का ही फायदा था। और Tony तो है ही आरामखोर। और इसी के साथ दूसरा नाम आता है गमोरा का। हाँ, आप Comics में गमोरा Tony की खास में से एक थी। Tony जब जब भी स्पेस में जाता था तब तब इसके साथ कांड कर कर ही वापस आता था। अब एलियन के साथ करने का मौका आखिर कौन ही छोड़ेगा। और Tony तो है ही ठरकी लौंडा, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता सामने वाला एलियन है या इंसान। हाँ, और अब तीसरे नंबर पर आती है स्पाइडर वुमेन। अब इनका मिलन हुआ था marvel के स्पेशल हॉलीडे इशू में। उसमें iron man ने पहली बार स्पाइडरमैन को किस किया था, नहीं नहीं स्पाइडर वुमेन को किस किया था। और हाँ, है भी Tony स्टार्क, तो किस तक तो रुका नहीं होगा। आगे भी इनका बहुत कुछ चला। और इसी के साथ अगले नंबर पर है she hulk. हाँ, जैसा कि हम सब जानते ही है कि she hulk iron man से कम ठरकी नहीं है। ट्रेलर में भी हमने यही देखा कि उसके भी काफी सारे वन नाइट फ्रेंड्स रह चुके हैं, तो इसी वजह से Tony भी उसका एक बार एक रात वाला फ्रेंड बन चुका है, जिसके बारे में मैं डिटेल में बता चुका हूँ she hulk की लव लाइफ वाली वीडियो में। अगर आपको वो देखना है तो इस वीडियो के बाद जरूर से देख सकते हैं। हाँ, तो अगले नंबर पर आती है जेनेट, हैंक पिम की बीवी। हाँ, इसे एमसीयू में तो एक बुढ़िया बताया, लेकिन Comics में ये कमाल का माल होती है। हाँ, तो avengers के 224 इशू में जेनेट और हैंक पिम का ब्रेकअप हो जाता है और फिर जेनेट Tony को डेट करती है और Tony भैया किसी का भी दिल नहीं तोड़ सकते, तो इसी वजह से Tony ने उसे वो दिया जो उसे चाहिए था। हाँ, तो अगले नंबर पर आती है क्रिस्टीन अंबर हर्ड, जिसे हमने iron man की मूवी में तो देखा ही है Tony स्टार्क के साथ कांड करते हुए, लेकिन ये Comics में भी Tony स्टार्क के साथ रह चुकी है, जिसके बारे में डिटेल में हम किसी और वीडियो में जानेंगे। तो अगले नंबर पर है नताशा, यानी कि ब्लैक विडो। इन दोनों का फ्लर्ट हमने iron man 2 मूवी में तो देखा ही था, मगर आगे कुछ ज्यादा देखने को नहीं मिला। लेकिन Comics में ये दोनों काफी बार एक साथ सो भी चुके हैं, जिसमें काफी ज्यादा मजा भी आया था। तो अगले नंबर पर है captain marvel. अब हाँ, ऐसा हमें कुछ मूवी में देखने तो नहीं मिला, लेकिन Comics में दोनों काफी बार एक साथ रह चुके हैं। अब ऐसे अजीबो गरीब कांड marvel की एक ही कॉमिक सीरीज में होते हैं, अल्टीमेट यूनिवर्स। यार उसमें इतने अजीब कांड होते हैं, अगर तुम उसे एक बार पढ़ लो तो तुम उसे अपने दिमाग से 10 दिन तक नहीं निकाल पाओगे। ये इतनी ज्यादा डार्क, इतनी ज्यादा गंदी है। उसके काफी सारे कांड मैं पहले ही आपको इन सब वीडियो में बता चुका हूँ, तो अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो। और इसी के साथ बढ़ते हैं अगले नंबर पर। तो अगले नंबर पर है पेपर पॉट। जी हाँ, ये Tony स्टार्क की मूवी में और Comics में दोनों में हाफ पार्टनर रह चुकी है। मतलब अपनी माँ के अलावा Tony इससे सबसे ज्यादा प्यार करता है और Tony इसे कभी धोखा नहीं दे सकता। तो यार बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में।